मेरा हर एक भाई को निवेदन है कि भाई दिल से दिल तूटा है लेकिन हसला अभी नहीं तूटा है तिन साल इसले पड़ाइगी ति घर पे रहने के लिए और अभी बारी है आगे आने कि कोई नहीं आ रहा है तो हम दिल में दिली में रस्त पे भटक रहे हमारी आज तक सुनवाई नहीं हूँ जाएगी मेरा भाय और बहन को मेरा एक ही गुजारिस है कि हम लोग इतना दिन से जो प्रयाज कर रहा है उसका अभी तक कुछ सुनाई नहीं दे रहा है इस सरकार हम लोग को यूबा को सड़क पला दिया जब हम लोग नौकरी का बारे में बोलते सरकार तो सुनते नहीं जब हम लोग पर्मिशन के लिए दिल्ली में जाते तो एक ही गुजार इस दिल्ली पुलिस के कि यहां पर आप बिना पर्मिशन के रहने बाला तो है नहीं आप लोग को पर्टिस नहीं किया जाएगा नहीं दिया जाएगा और मैं बंगाल से हूँ अभी इलक्षन चर रहा द उसका बारे में तो नहीं बोड़ा रहा है अपना देश को कैसे आगे लेकर जाया कि अपना देश का नाम रासन करना कैसा है वी नहीं बोड़ा हमने चानटरल रख का है गलती तो SST का है कि तीन साल चाट साल से एक लंबा पोसेड कराता है नोटिफिकेशन में जो नहीं रहता उसको भी नोटिफिकेशन में नया नया आई सुल आते हैं वही हम भोर रहा कि अभी आज जो होली का त्यार है मेरा भाई सडक पर पड़ा हुआ है मेरा वेश्ट बंगाल का तेलेंगाना महराष्ट उरिस्षा पीहार का भी है यूपी का भी है मेरा हर एक भाई को निवेदन है कि भाई दिल से दिल टूटा है लेकिन होसला अभी भी नहीं टूटा है हम लोग तब तक लड़ाई करेंगे जब तक हम लोग का जोइनिंग में देया कि मेरा घर में भी थोड़ा परिशानी हो गया मेरा घर में भी दिक्कत आ गया एक लोटा बैटा घर में है तो जिमेबारी है इसलिए फॉन को लाया तो हमको लोग लाना पो रहा नेकिन हम गोश्ट बंगल से कह रहा है कि लड़ाई अभी भी जारी है मैं अभी मेरा जाएगा सम मंत्री जाना पड़े तो हमिस साथ का सामने भी जाना पड़े तो जाएगा क्योंकि हम लोग का जो इसू है मुद्दा संक्सत में जो उठाया गा जो हम लोग का कंग्रेस का जो भी है पॉलिटिक्स जो किया उसके हमको निवेदन है उससे दिल से पनाम है कि हम हम लोग का ससी डीटी के बारे में आप बात उठाया और इतना लंबी इंतेचार के बाद भी हम लोग को जॉइनिंग नहीं दिया अभी हौलिक का तेहा चर रहा हुआ है किसी का जॉइनिग आ गया तो अपना डिवल टी टायम मतलब जो जॉइनिंग का जहां है वही पानी पर हौली का तवहर माना रहाli जो जो घार लटके आ गया उट अपना लेकिन जो भाई मेरा दिल्ली पर सड़क पर पड़ा है उसको बारे में भी थोड़ा सचना चाहिए आप लोग जो जो घर में बैठा है प्लीस रिकोस्ट करके निवेदन है कि आप लोग दिल्ली आएए अपना जैसा इस वे कोट के थे तो ठीक है कोट के भी करिए वो भी एक बड़ा आईशू है वो सरकार का हम लोग जो यूबा कर सकती है पेन से लड़ा जाता है वह एक बड़ा आईशू है अज जो दिल्ली नहीं आया यहां दिल्ली आने का कोशिज करिए मेरा भाई लोग बहुत इंतिजर कर रहा है मेरा बेहन लोग इसना आसू फेला रहा है न जब इलेक्शन खतम हो जाएगा ना तो रोजगार रहेगा जो सरकार का बड़ा बड़ा इसुए कुछ भी नहीं रहता है यहीं बोलता है कि ससी जिड़ी का जो मुद्दा है उसको और आगे बढ़ाना है अपना संक्सत में गिया है हर एक दिन संक्सत में बात उठना चाहि लाकी It आए जो 4 साल लंबा 50 дор साल से लंबा इंदेजा किया है उसको पेहले जौनिंः दिया जए लड़ाई तब तक जारी रहा हो जबतल जो नहीं दिया जयेगा तही सुपरीम कॉट जा सकते सुपरीम कॉट भी जाना पड़े तो जायेगा सरकार का हर एक लंबा लंबा जो गली है ना सरकार मंत्री का घर उहां तक भी जाएगा क्योंकि सरकार को बनाता है हम किसी नेता अपना खुझ से नहीं बन जाता है हम लोग बैठाता है उसको गोधी पर देश के सेवा पोजा का उपर होता है राजा राजा का जीमेबार एक है कि पोजा कैसा है ठीक से काता है हम नाम शुषमिता आमे वेस्ट पहंगलें मै आचके दिलली ते पोरे आौइ अचए दुमा शोएस गालो। वैस्ट पेंगल अझेडल तो सकते सार्हे के भुटनुन हो ंसीольноजरे मैं वैस्टिने दीख से इतो!! तो एटा दो भावा उचीत शर्कारे जे आमरा वेस्ट पेंगल तेके दिल्ली तेश पोरे आची आमादर के देख्छे ना भोटनी ये बहस्त शर्कार आर आमी वेस्ट पेंगल शबाई के एक्टा गथा बोलते जाए जारा भाब छो जे बीजेईपी खुब भालो बीजेई जोखन तो आमादर साथे कोनु किछुई घोडते पारे शर्कार तो क्योव बोलते पारे ना की घोडबे आमादर साथे तो शबाई के बोल्छी जिए जोखन भोट्टा देभे एक्टु भेवेचीनत देखे देभे करान जेश निस्टो आमना तोमादे छेले मेर बॉय शे किन्धू आ हमादर लाइप ता देखो की अबस्ता रास्ताई काठत ची अमरा रादगूलो आमादर रास्ताई काठी वत रत्बॉल्चीन आज जो जितने भी कैंडिडेट हैं सब दो आजार आठार आठार आगा जो एससी जडिडीट हमने सब एक्जाम दिये थे सब मेडिकल फीट हैं लगातार हम इधर डेड़ मेने से ज्यादा हो गया हम लोग दिल्ली में हैं इसमें भी एमपी बेगारा है पीम अफिस से सूरी करके राष्ट्रपति भवन तक सब जगह हम अपना जो आफ्लिकेशन मेमरीन नम ले दिये लेक इधर उदर रोड में भटक रहे हैं हम लोग कोई भी सुनमा ही नहीं हो रही है कि लेकिन फिर भी हम लोग अंदर से टूट गए हैं लेकिन हमारा जो होसला है ना इतना जल्दित कूटने वाला नहीं है जब तक हमको जैनिंग नहीं मिलती है हम उप दिल्ली में है लगातार पर जब तक जाइनिंग नहीं मिलती है, हम लोग यहां से नहीं जाते हैं. क्योंकि 2018 में इसकी फॉर्म फिलब किया और 6,210 इसकी जागा निकले थी, उसमें सिफ 54 नजार को लिया गया है, बाक्की को बाहर कर दिया है. तो हम सरकास यही पूचना चाहते हैं कि हमने तीड मैने से है दिली में प्रोटेस्ट के लिए हमने सब जगा मेमोरेंडम दिया है, बीजेपी ओपिस, कॉंग्रेस ओपिस सब जगे पर हमें इस निराशा के अलवा कुछ मिला नहीं है अभी तक. और संसद में हम संजे सिंग से भी बात किये कि संसद में हमारा मुद्दा उटा है, तो हम संसद में मुद्दा उटा है भी गया है क्योंकि गुजरात की शक्ति सिंग जी नि उटाया है, तो हम चाहते कि उनका रिपला अभी तक नहीं मिला है कि क्या है इसका उत्तर, कि हम न प्षड़िन मेने से दिल्ली में रस्त पर भटकरे, इधर उदर, हमारे आज तक सुन्वाइ नहीं हुए। हम सरकार सी यही चाहते है कि वह हमारी मदद करे और हमें जोनिंग आए। तो हमी चाहते है कि हमें जोनिंग जाए। कि पैसे नहीं रहने के लिए फिर भी हम दिल्ली में रोल पर बटा करें, हम घर पर रहने वालों से ही कही नहीं कि दिल्ली आय और देखे मोहल के लिए